पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री Mamta Banerjee अब अपने ही बिछाए हुए जाल में बुरी तरीके से फंसते हुए दिखाई दे रही हैं। Mamta Banerjee ने जिस तरीके से कोलकाता में जो आरजीकर मेडिकल हॉस्पिटल है, वहां पर ट्रेनी डॉक्टर के साथ में हुई बर्बरता को दबाने की कोशिश की थी, इस पूरे के पूरे मामले को डीरेल करने की कोशिश की थी और पीड़िता के परिवार को तक पैसे देकर के उनका मुंह चुप करवाने की दरअसल जो कोशिश की गई थी, वो अब Mamta Banerjee पर बहुत ज्यादा भारी पड़ती जा रही है। और ममता सरकार पर क्यों ये बार-बार गंभीर आरोप लग रहे थे कि ममता प्रोटेस्ट की आड़ में, पॉलिटिक्स की आड़ में कहीं ना कहीं अपराधी को बचाने की कोशिश कर रही हैं, इसके अब खुलासे CCTV फुटेज से होते हुए दिखाई दे रहे हैं। आलम यह हो चला है इस केस में कि अब सीबीआई की स्पेशल टीम को lie detector test करना पड़ रहा है और कोर्ट का गुस्सा फूटा है Mamta Banerjee की सरकार पर, कैसे सबूतों को टेम्पर किया गया है, कैसे ममता के इशारे पर वहां की पुलिस ने इन सभी हरकतों को अंजाम दिया है। चूंकि Mamta Banerjee बंगाल की, पश्चिम बंगाल की न सिर्फ मुख्यमंत्री है बल्कि होम मिनिस्ट्री भी उनके अंतर्गत आती है, यानी कि पुलिस को कैसे नचाना है ये Mamta Banerjee के इशारे पर ही किया जाएगा। तो अब इस मामले में जो CCTV फुटेज हाथ लगी है सीबीआई को टीम में, उसमें बहुत बड़े और खुलासे हुए हैं, जिसकी वजह से कोर्ट का गुस्सा ममता सरकार के खिलाफ में फूटा है। और अब इस केस में और भी तमाम जो पहलू हैं, जो तमाम कड़ियां हैं, वो जुड़ती चली जा रही हैं, जिसकी वजह से अब ममता सरकार दरअसल थर-थर कांप रही है, क्योंकि उनकी अब नाकामी लोगों के बीच में उजागर होती हुई दिखाई दे रही है। क्या कुछ बड़ा अपडेट है इस रिपोर्ट में, क्यों ममता सरकार अब थर-थर कांपती हुई दिखाई दे रही है, इस रिपोर्ट में हम सिलसिलेवार तरीके से समझेंगे। लेकिन उससे पहले आपसे विनम्र निवेदन है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करें। Mamta Banerjee की सरकार पहले दिन से, जब जो कोलकाता का आरजीकर हॉस्पिटल है, जो मेडिकल कॉलेज है, वहां पर इस घटना को अंजाम दिया गया था, Mamta Banerjee उसी दिन से इस केस को दबाने की कोशिश कर रही थी और तमाम मीडिया हाउसेस की तरफ से यह दावा किया जाने लगा कि सिर्फ और सिर्फ ममता सरकार की छवि पर कोई आंच ना आए, इसीलिए इस केस को दबाने की कोशिश की जा रही है। और ममता सरकार क्या वाकई में तमाम अपराधियों को बचाने की कोशिश कर रही, इस तरीके के भतेरे सवाल निकल करके सामने आए थे। और सुप्रीम कोर्ट ने कुछ दिन पहले ममता सरकार को कैसे लताड़ा था, उसका भी हम इस रिपोर्ट में विश्लेषण करेंगे। लेकिन हम पहले जान लेते हैं कि CCTV फुटेज से क्या खुलासा हुआ है जिसकी वजह से अब भगदड़ का माहौल है। दरअसल जो रेप पीड़िता है उसके साथ में जो तकरीबन चार डॉक्टर्स हैं, जिसमें दो ट्रेनी डॉक्टर बताए जा रहे हैं, जो उसके साथ में काम करते थे, उनका अब lie detector test करने का कोर्ट ने फरमान जारी कर दिया है कि सीबीआई को बहुत सारे दरअसल शक हैं और सबूत के आधार पर कोर्ट में यह गुहार लगाई गई थी कि इन लोगों का lie detector test होना जरूरी है, क्योंकि ये केस बहुत ही ज्यादा पेचीदा होता चला जा रहा है। दरअसल ये ऐसा है नहीं जैसा दिख रहा है, इसमें एक बहुत बड़ी साजिश की बू आ रही है। सीबीआई का दावा है कि इस केस में बहुत बड़ा झोल है। जिन चार डॉक्टर्स का lie detector test होने की जो है परमिशन ली गई है, उनके दरअसल बयान आपस में मैच खाते हुए नहीं दिखाई दे रहे हैं। दरअसल सीबीआई की स्पेशल टीम ने इन चारों के चारों डॉक्टर से अलग-अलग करके एक-एक करके पूछताछ की और ये इंटेरोगेशन का सिलसिला बहुत लंबा चला। इनसे पूछा गया कि उस वक्त आप लोग कहां थे, क्या कुछ हुआ वहां पर, क्या सबूतों को मिटाने की कोशिश की गई, यानी कि सिलसिलेवार तरीके से इस घटना के बारे में जब सीबीआई ने इन चारों डॉक्टर से पूछा जो कि उस ट्रेनी डॉक्टर के साथ में काम कर रहे थे जो इकतीस साल की थी और जिसके साथ में पहले रेप की घटना को अंजाम दिया गया और फिर उसे मौत के घाट उतार दिया गया, हत्या कर दी गई। तो सीबीआई ने पाया कि ये चारों के चारों डॉक्टर एक अलग ही कहानी बता रहे हैं, अपनी एक अलग-अलग मनगढ़ंत स्टोरी चल रही है, जिसके बेसिस पर सीबीआई को शक हुआ कि दरअसल यहां पर एक बहुत बड़ा झोल है, यहां पर दाल में कुछ काला नहीं बल्कि पूरी की पूरी दाल ही काली है। जिनके साथ में lie detector test किया जाएगा उसमें पोस्ट ग्रेजुएशन फर्स्ट ईयर के दो ट्रेनिंग डॉक्टर हैं, एक हाउस सर्जन और एक इंटर्न डॉक्टर बताए जा रहे हैं। इन चारों लोगों की दरअसल अब ये जांच की जाएगी कि ये सच बोल रहे हैं या फिर झूठ बोल रहे हैं। इतना ही नहीं, सीबीआई का दावा है कि इन लोगों पर सबूत मिटाने का शक है और बड़ी साजिश में शामिल होने का अंदेशा है। सबूत मिटाने की बात तो पहले दिन से ही निकल करके सामने आ रही है, क्योंकि जिस तरीके से वहां पर तोड़फोड़ की गई और CCTV फुटेज अब जो निकल करके सामने आ रही है उसमें इन चारों के चारों डॉक्टर्स की जो गतिविधियां हैं वो संदिग्ध हैं। ये प्राइम सस्पेक्ट कह सकते हैं बन चुके हैं इस पूरे के पूरे मामले में। और सीबीआई ये दावा कर रही है कि सबूतों के साथ में छेड़छाड़ किया गया है इन लोगों के द्वारा, ऐसा शक है सीबीआई को, और हो सकता है ये लोग एक बड़ी साजिश का दरअसल हिस्सा हों, एक बड़ी साजिश के तहत इस पूरी की पूरी घटना को अंजाम दिया गया। ये कोई रैंडम रेप या फिर मर्डर नहीं है। तो इसलिए भी इन लोगों का जो है lie detector test करवाने की परमिशन ली गई है। आपको बता दें कि तीसरी मंजिल पर स्थित सेमिनार में इन चारों डॉक्टरों में से दो के फिंगरप्रिंट उस जगह पर मिले हैं जहां पर इस पूरी की पूरी घटना को अंजाम दिया गया था।
ये दो जो डॉक्टर हैं जिनका lie detector test होने वाला है, इनके बाकायदा वहां पर फिंगरप्रिंट्स मौजूद हैं। ये सीबीआई की टीम ने खुद दावा किया है, इसीलिए इनकी ये lie detector test परमिशन लेनी पड़ी है। और जो फिंगरप्रिंट वहां पर मिले हैं, कई फिंगरप्रिंट को वहां पर मिटाने की भी कोशिश की गई है, यह भी दावा किया जा रहा है। सीबीआई ने CCTV कैमरे में खंगाला तो यह पता चला कि हाउस सर्जन पहली मंजिल से तीसरी मंजिल पर जाता हुआ दिख रहा है। यानी कि जो उस रात की घटना है, जो उस रात की CCTV फुटेज निकल करके सामने आ रही है, वो इतनी ज्यादा सस्पिशियस है, इतनी ज्यादा भ्रम पैदा करने वाली है, क्योंकि इन डॉक्टर्स की जो एक्टिविटीज हैं दरअसल उस रात की, कभी तू दूसरी मंजिल से तीसरी मंजिल पर जाना, कभी सेमिनार हॉल में जाना, फिर इनके वहां पर फिंगरप्रिंट्स मिलना, कुछ फिंगरप्रिंट्स का गायब हो जाना, ये बहुत सारी सस्पिशियस थिंग्स जो हैं वो कहीं ना कहीं इनको अब कटघरे में ला करके खड़ा कर दिया है। क्योंकि सीबीआई भी हैरान है कि इतनी बड़ी घटना को अंजाम देने वाला कोलकाता पुलिस का सिर्फ और सिर्फ वॉलंटियर संजय रॉय नहीं हो सकता, इसमें एक बड़ी साजिश की बू आ रही है। आपको बता दें कि इससे पहले सुप्रीम कोर्ट में इस मामले की सुनवाई हुई थी तो chief justice of India D Y Chandrachud ने ममता सरकार को लताड़ा था। ममता सरकार को बुरी तरीके से फटकार लगाई गई थी कि आपकी पुलिस ने ही सबूत मिटाने का काम किया है और जो आरजीकर मेडिकल कॉलेज का हॉस्पिटल का जो प्रिंसिपल था उसने ट्रेनी डॉक्टर के परिवार को कॉल करके, उनके परिजनों को कॉल करके इस पूरे के पूरे रेप और मर्डर की घटना को सुसाइड करार दे दिया था कि आपकी बेटी ने सुसाइड कमिट की है। यानी कि इस पूरे के पूरे केस को एक अलग ही रूप देने की कोशिश की जा रही थी, एक अलग ही एंगल देने की कोशिश की जा रही थी। और जिस संजय घोष ने इतना बड़ा जो है झूठ बोला उसके परिवार से और उसे अचानक से दूसरे हॉस्पिटल में ज्वाइन करने के लिए बोल दिया जाता, उसका तुरंत ट्रांसफर कर दिया जाता है, क्या उसको रिवॉर्ड दिया जा रहा था, उनसे इंटेरोगेशन क्यों नहीं? तो अभी वो सीबीआई की गिरफ्त में है, उससे भी इंटेरोगेशन चल रही है। और mamta banerji की जो पुलिस है, चूंकि mamta banerji खुद होम मिनिस्टर हैं वहां की, तो उनके इशारे पर ही कोलकाता की पुलिस काम करेगी। तो उस पुलिस ने जिस तरीके से वहां पर पूरे के पूरे क्राइम सीन की धज्जियां उड़ा करके रख दी थी, तमाम सबूत मिटाने की कोशिश की गई, इस केस को एक अलग एंगल देने की कोशिश की गई, उससे खफा होकर के chief justice of India D Y Chandrachud ने तमाम एसपी लेवल के अधिकारियों को सस्पेंड कर दिया है कि आपने जो बर्बरता भरी इस घटना के सबूत मिटाने की कोशिश की है, ये पूरी तरीके से निंदनीय है।
और इनकी सजा आपको सस्पेंशन के तौर पर भुगतनी होगी, जिसके बाद से लगातार ममता सरकार थर-थर कांप रही है। एक तरफ mamta banerji की महिला विरोधी छवि बन रही है। दरअसल ममता सरकार अब दो जो चक्की के पार्ट होते हैं उसमें बीच में पिसती हुई दिखाई दे रही है और mamta banerji की जो चालाकी थी वही अब उनको दरअसल अब इन पार्टों के बीच में पेरती हुई दिखाई दे रही है। दरअसल पहला तो ये कि mamta banerji खुद एक महिला मुख्यमंत्री हैं पश्चिम बंगाल की, उनके रहते हुए इस तरीके की जघन्य घटना को अंजाम दिया जाता है और चलो क्राइम हो जाता है, जो क्रिमिनल्स होते हैं सभी के ऊपर ऐसे, अ, पहले से अंकुश नहीं लगाया जा सकता, जब क्राइम होगा उसके बाद में ही उसकी सजा होगी। तो जैसे तैसे ये थोड़ी देर के लिए मान भी लिया जाए कि वहां पर जो है क्राइम हुआ, लेकिन उसके बाद में ममता सरकार जिस तरीके से एक्ट किया उन्होंने, कहीं ना कहीं उस रेपिस्ट को ही बचाने का सिलसिला शुरू हो चुका था पश्चिम बंगाल में। तो उसमें mamta banerji की जो छवि है वो महिला विरोधी छवि के तौर पर निकल करके सामने आई। दूसरा, mamta banerji जो प्रोटेस्ट करने के लिए निकली थी डेढ़ किलोमीटर की पदयात्रा के लिए, उससे भी mamta banerji का जो पॉलिटिकल एजेंडा है वो सेट नहीं हो पाया और अब राजनीतिक तौर पर mamta banerji अब पश्चिम बंगाल में बड़े पैमाने पर बैकफुट, अ, जो है बैकफुट पर दिखाई दे रही हैं। इस बात से भी इंकार नहीं किया जा सकता। दूसरी तरफ सुप्रीम कोर्ट में जो सुनवाई हुई उसमें सीबीआई ने अपनी रिपोर्ट में यह सौंपा कि सबूत कैसे मिटाए गए, पुलिस ने किस तरीके से वहां पर पूरे के पूरे क्राइम सीन की धज्जियां उड़ा करके रख दी, एफआईआर रजिस्टर्ड की जा रही है तकरीबन 10 से 12 घंटे के बाद जब क्राइम की घटना को अंजाम दिया जाता है। जो घोष साहब हैं, जो प्रिंसिपल थे आरजीकर मेडिकल हॉस्पिटल के, उनको कैसे रिवॉर्ड दे दिया जाता है, mamta banerji कैसे जो है धरना प्रदर्शन के लिए उतर आती हैं, मेडिकल कॉलेज पर कैसे अटैक होता है तमाम सबूतों को मिटा देने के लिए, आरोपी को बचाने के लिए। तो इस व-, सब की वजह से अब mamta banerji जो है बैकफुट पर ऑलरेडी दिखाई दे रही हैं और सुप्रीम कोर्ट जो लगातार जो जजेस हैं उनके, उनका गुस्सा फूट रहा है ममता सरकार पर और इसीलिए ममता सरकार अब थर-थर कांप रही है कि एक आरोपी को बचाने के चक्कर में, या फिर यूं कहें कि उसको डिफेंस करने के चक्कर में जो ममता सरकार डिफेंसिव मोड में गई है वो अब ममता के लिए एक बड़ी गली की फांस बनता हुआ दिखाई दे रहा है। और कोर्ट के जब भी फैसले आ रहे हैं तो ममता सरकार की धड़कनें तेज हो जाती हैं कि कहीं सरकार बर्खास्त करने का ही फरमान जारी न कर दिया जाए। बहरहाल इस पूरे के पूरे मामले पर आपकी क्या राय है हमें कमेंट करके जरूर बताएं। जल्द मिलूंगा किसी दूसरे बड़े अपडेट के साथ में, तब तक के लिए धन्यवाद। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें, साइड पर बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि जैसे ही मैं कोई नया अपडेट लेकर के आऊं तो इसकी जानकारी सबसे पहले आपको मिले।